चलिए दोस्तों बात करेंगे YES BANK के बारे में। देखिए, इन दिनों YES BANK के अंदर नीचे के लेवल से तेजी का माहौल बना हुआ है और चौदह रुपये पिचासी पैसे के आसपास इस समय स्टॉक ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। मार्केट रनिंग में है, लगभग एक परसेंट की तेजी आपको स्टॉक्स के अंदर दिखाई दे रही है। देखिए, आप जानते हैं कि Q4 का सीजन चल रहा है, काफ़ी सारी कंपनियां अपने रिजल्ट अनाउंस करती हुई नजर आ रही हैं, तो YES BANK के भी रिजल्ट आने वाले हैं, अब ज़्यादा दिन दूर नहीं है, तो इसके बारे में ज़रूर डिस्कशन करेंगे और जानने की कोशिश करेंगे कि अगर पॉसिबिलिटी बन रही है स्टॉक्स के अंदर जिस तरीके से अब तक हलचल देखी है, तो क्या ऊपर के लेवल हम लोगों को दिखाई दे सकते हैं। डिविडेंड के रिगार्डिंग हम लोगों को कुछ खबर देखने को मिल रही है, तो उससे संबंधित जो है बात करने वाले हैं। दोस्तों, उससे पहले मैं कहना चाहूँगा कि अगर आप इस चैनल पर पहली बार विजिट कर रहे हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब करके रख सकते हैं, साथ ही बेल आइकन जरूर हिट कर लीजिएगा ताकि नई वीडियो के नोटिफिकेशन आपको ईजिली मिलते रहें। अब देखिए, तेजी का माहौल बना हुआ है इस बैंक के अंदर, चौदह पचासी के आसपास इस समय ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। पिछले पाँच दिनों के अंदर आपने एक बात जरूर नोट की होगी कि स्टॉक्स जिस तरीके से लगातार गिरावट झेल रहा था, वापस से अच्छा खासा मोमेंटम इसके अंदर हम लोगों को दोबारा से देखने को मिल रहा है। तो एक रैली बनती हुई नजर आ रही है, ऊपर की तरफ मूवमेंट हमें स्टॉक्स के अंदर देखने को मिला है और लगभग छः परसेंट के आसपास मान के चल सकते हैं कि तेजी का माहौल बना हुआ है। देखिए, लगातार गिरावट हो रही थी पिछले एक महीने से स्टॉक्स के अंदर लगभग सोलह रुपये से भी ऊपर के लेवल देखने को मिले थे। गिरता गिरता ये नीचे लगभग चौदह रुपये के आसपास हम लोग को जाता हुआ दिखाई दिया। वापस से अब जो है अच्छा खासा मोमेंटम देखने को मिला है। तो लगभग अगर आज की बात करें हाई की, तो लगभग पंद्रह रुपये पाँच पैसे अभी मार्केट रनिंग में है। हो सकता है कि और भी ऊपर के लेवल देखने को मिले। तो पंद्रह रुपये पाँच पैसे तक ये स्टॉक्स जाता हुआ दिखाई दिया है और अभी फिलहाल में चौदह नब्बे के आसपास ये स्टॉक्स हम लोग को ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है। देखिए, पिछले छः महीने के अंदर जो भी कुछ आपको इसके अंदर देखने को मिला है, ओवरऑल देखें तो ऊपर के भी लेवल आपको देखने को मिले, बीस रुपये से ऊपर ये स्टॉक्स आपको जाता हुआ दिखाई दिया और काफ़ी दिनों तक कंसोलिडेट करने के बाद में स्टॉक्स के अंदर ओवरऑल देखें तो नीचे के लेवल भी हम लोगों को दिखाई दिए। तो क्या वापस से ऊपर के लेवल देखने को मिल सकते हैं? तो डिपेंड करेगा कि बिजनेस मोमेंटम किस तरीके से दिखाई दे रहा है। क्या लोन ग्रोथ के अंदर, लोन बुक के अंदर हम लोग को ग्रोथ देखने को मिल रही है? चलिए सबसे पहले बात कर लेते हैं कि YES BANK के रिजल्ट जो हैं वो कब आने वाले हैं। देखिए, काफ़ी सारे निवेशकों को इंतजार है कि चौदह नब्बे के आसपास ये ट्रेड करता हुआ नजर आ रहा है और काफ़ी सारे निवेशक ऊपर के लेवल पर फंसे भी हुए होंगे। तो फिलहाल में दोस्तों मैं आपको यहाँ पे स्क्रीन पर दिखा देना चाहता हूँ। तो यहाँ पे लिखा हुआ है बोर्ड मीटिंग, तो ये बोर्ड मीटिंग से रिलेटेड आपको कॉलम दिखाई दे रहा है। तो यहाँ पे फाइनेंशियल रिजल्ट से रिगार्डिंग जो है आपको इस समय डेट दिखाई दे रही होगी तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस। तो यहाँ पे क्या है कि बोर्ड मीटिंग डेट इन्होंने यहाँ पे दी हुई है। तो तीस अप्रैल दो हज़ार इक्कीस को बोर्ड मीटिंग होगी और उसके अंदर जो है डिसाइड किया जाएगा कि कब जो है हमें इसके रिजल्ट अनाउंस करने हैं। तो कहने का मतलब है कि ज़्यादा दिन दूर नहीं है, बोर्ड मीटिंग के अंदर डिसाइड कर दिया जाएगा। ओवरऑल देखा जाए तो मई के महीने में ज़्यादातर कंपनियों के रिजल्ट ओवरऑल देखें तो आ जाएंगे। तो YES BANK के रिजल्ट भी आपको संभवतः पंद्रह तारीख से पहले पहले, यानी कि पंद्रह मई से पहले पहले हम लोगों को देखने को मिलने चाहिए। तो चलिए दोस्तों अब देखते हैं कि किस तरीके के नतीजे इसके अनुमानित हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं। देखिए, इकतीस तारीख को बोर्ड मीटिंग होनी है, उसके बाद में डेट डिक्लेयर की जाएगी और बोर्ड मीटिंग में यह भी फैसला किया जा सकता है कि क्या डिविडेंड के रिगार्डिंग हम लोगों को कुछ देखने को मिलेगा या नहीं।
तो फिलहाल में क्या है कि अभी देखिए लगभग जो अनुमानित आंकड़े हम लोगों के सामने दिखाई दे रहे हैं तो डिपॉजिट्स बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। दोस्तों ये भी एक चीज़ आपको नोट करने वाली है कि लगभग चौवन परसेंट से ज़्यादा का उछाल देखने को मिल सकता है और अनुमानित यहाँ पे इस समय स्क्रीन पर दिखाई दे रहा है लगभग एक लाख बासठ हज़ार नौ सौ अड़तालीस करोड़ रुपए के आसपास रहते हुए नजर आ सकते हैं। तो फिलहाल में जिस तरीके से लगातार ग्रोथ हो रही है बैंक के अंदर, तो हो सकता है कि नतीजे जब हम लोगों के सामने दिखाई दें तो स्टॉक्स की हालत कुछ और ही हो। अभी फिलहाल में लगभग पंद्रह रुपए के आसपास मान के चल सकते हैं। हो सकता है कि ये स्टॉक्स आपको सत्रह क्या इससे ऊपर भी जाता हुआ नजर आए। अब देखिए अगर बिजनेस अपडेट की बात करें तो YES BANK के अंदर जो लोन ग्रोथ है उसके अंदर भी हम लोगों को तेजी देखने को मिल रही है और अनुमानित बताया जा रहा है कि लगभग एक लाख बहत्तर हज़ार आठ सौ पचास करोड़ रुपए के आसपास मार्च इकतीस दो हज़ार इक्कीस तक प्राप्त हुए हैं, जिसमें कि लगभग पॉइंट एट परसेंट के आसपास हम लोगों को ग्रोथ देखने को मिल रही है ईयर ऑन ईयर बेसिस के आधार पर अगर देखें तो। तो फिलहाल में तेजी का माहौल बना हुआ है। इसी तरीके से अगर बात करें जो पिछला हम लोगों को दिखाई दे रहा था लगभग एक लाख इकहत्तर हज़ार चार सौ तिरालीस करोड़ मार्च इकतीस दो हज़ार बीस में, यानी कि ठीक एक साल पहले, उसके अंदर हम लोगों को देखने को मिली थी लगभग वन पॉइंट एट परसेंट के आसपास। तो वहां से तेजी के संकेत प्राप्त हो रहे हैं, ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हमें तेजी के संकेत प्राप्त हो रहे हैं। इसी तरीके से दोस्तों अगर बात करें क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस की, तो लगभग एक लाख उनहत्तर हज़ार सात सौ इक्कीस करोड़ के आसपास दिसंबर 2020 में हम लोगों को डेटा प्राप्त हुआ था, तो वहां से भी हम लोगों को तेजी के संकेत प्राप्त हो रहे हैं। अगर डिपॉजिट्स की बात करें तो जैसे कि मैंने आपको स्टार्टिंग में बताया कि लगभग चौवन परसेंट का उछाल देखने को मिल सकता है। देन कंपैरिजंस एक लाख पाँच हज़ार तीन सौ चौंसठ करोड़ के एक लाख बासठ हज़ार नौ सौ सैंतालीस करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ सकता है। ईयर ऑन ईयर बेसिस पे हम लोगों को धमाका देखने को मिल सकता है YES BANK के अंदर। देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न्स के अंदर भी अपडेट हो चुका है डेटा, तो उसके अंदर भी एनालिसिस करने की कोशिश करते हैं कि क्या चेंजेस हम लोगों को दिखाई दे रहे हैं। देखिए अगर फिलहाल में बैंक के अंदर प्रमोटर्स की स्थिति देखें तो फिलहाल में बैंक के अंदर प्रमोटर्स है नहीं, कोई भी होल्डिंग इनके अंदर हम लोगों को नहीं दिखाई दे रही है। अब देखते हैं कि दूसरी जो हम लोगों को होल्डिंग दिखाई दे रही है एफ की, तो सिचुएशन देखने को मिल रही है लगभग तेरह दशमलव सात सात परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है मार्च 2021 में। तो रिजल्ट अभी आए नहीं है, उससे पहले ये डेटा अपडेट हो चुका है। अगर इससे पहले वाले क्वार्टर की बात करें यानी कि दिसंबर 2020 में, तो लगभग पंद्रह दशमलव जीरो एक परसेंट के आसपास आपको होल्डिंग देखने को मिल रही थी एफ की तरफ से, वहां से हम लोगों को लिटिल बिट बिकवाली देखने को मिल रही है। इससे पहले देखें तो लगभग ग्यारह दशमलव एक छः परसेंट के आसपास होल्डिंग बनती हुई नजर आ रही थी। धीरे धीरे करके मोमेंटम अच्छा खासा बन रहा था, ऊपर की तरफ हम लोग को मूवमेंट दिखाई दे रहा था। और अगर अब देखें तो मार्च 2021 के दौरान हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। इसी तरीके से बात करते हैं डीआईएस की, तो देखिए डीआईएस की जो होल्डिंग हम लोग को दिखाई दे रही थी पिछले क्वार्टर में लगभग सैंतालीस दशमलव तीन चार परसेंट के आसपास, इससे मैं आपको दिखाई दे रही है लगभग छियालीस दशमलव सात दो परसेंट के आसपास। तो इसके अंदर भी आपको क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे गिरावट देखने को मिल रही है। इससे पहले देखें तो लगभग उनचास दशमलव दो आठ परसेंट के आसपास दिखाई दे रही थी, इससे पहले लगभग उनहत्तर दशमलव एक एक परसेंट के आसपास आपको दिखाई दे रही थी। तो गिरावट का सिलसिला जारी है, लगातार बिकवाली जो है डीआईएस की तरफ से हम लोगों को दिखाई दे रही है। इसी तरीके से बात करते हैं पब्लिक की होल्डिंग की, तो अगर प्रेजेंट क्वार्टर की बात करते हैं तो उनतालीस दशमलव पाँच तीन परसेंट के आसपास होल्डिंग देखने को मिल रही है। इससे पहले अगर बात करें तो लगभग सैंतीस दशमलव छः चार परसेंट के आसपास होल्डिंग आपको दिखाई दे रही थी। तो क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे पब्लिक की होल्डिंग के दौरान हम लोग को इंक्रीजमेंट देखने को मिल रहा है। देखिए, अगर फिलहाल में बात करें तो लगभग सैंतीस हज़ार तीन सौ इकतीस करोड़ के आसपास मार्केट वैल्यू दिखाई दे रही है और फिलहाल में 2020 के अंदर जिस तरीके से अभी डिविडेंड नहीं दिया गया है तो हो सकता है कि इस बार कुछ डिविडेंड के रिगार्डिंग हम लोगों को अनाउंसमेंट देखने को मिले। अर्निंग पर शेयर नेगेटिव में दिखाई दे रहा है, आरओसी की स्थिति नेगेटिव में देखने को मिल रही है, आरओई नेगेटिव में है, प्रॉफिट नेगेटिव में पहुंच चुका है। और अगर नेट इंटरेस्ट इनकम की बात करें तो 6,805 करोड़ रुपए के आसपास निकल के आ रही है। ग्यारह रुपये के आसपास तक गया था, नीचे लो लगभग बावन वीक लो हम लोगों को देखने को मिल रहा है और इकतीस पचानवे के आसपास ऊपर के लेवल भी हमें इसके अंदर दिखाई दिए हैं। देखिए, पिछले एक साल के दौरान भारी उठापटक आपको इस स्टॉक्स के अंदर देखने को मिली है, जिस तरीके से अभी आपको रिएक्शन देखने को मिल रहा है चार्ट के दौरान। अब देखिए, बात कर लेते हैं आरओई की, तो ऊपर के लेवल से ग्राफ के अंदर हम लोगों को गिरावट देखने को मिल रही है। लगभग अगर पाँच साल का मोमेंटम देखें तो पॉइंट नाइन सिक्स परसेंट के आसपास गिरावट देखने को मिल रही है। तीन साल के दौरान भी लगभग साढ़े चौदह परसेंट के आसपास गिरावट रही है और एक साल का मोमेंटम देखें तो भी आपको गिरावट देखने को मिल रही है, ऊपर के लेवल से लगातार गिरावट जारी है। आरओए की अगर बात करें तो इसके अंदर पाँच साल में ज़रूर हम लोगों को तेजी के संकेत प्राप्त हुए हैं पॉइंट जीरो एट परसेंट के आसपास। बट अगर देखें तो तीन साल और एक साल गिरावट वाला रहा है। एक साल के दौरान तो लगभग पाँच परसेंट से ज़्यादा की गिरावट देखने को मिल रही है। एनपीए लगातार जो है बढ़ते हुए नजर आ रहे हैं। देखिए, एनआईएम की अगर स्थिति की बात करें तो उसके अंदर हम लोगों को पॉजिटिवनेस इस समय देखने को मिल रही है। अब दोस्तों जानने की कोशिश करते हैं, देखिए शेयर होल्डिंग पैटर्न हमने चेक कर ही लिए तो नतीजों के अंदर किस तरीके का फेरबदल हम लोगों को दिखाई दे सकता है, क्योंकि अभी क्वार्टर फोर की अर्निंग्स अपडेट होने वाली हैं, आने वाली हैं। तो इससे पहले अगर देखें तो जो हम लोगों को इंटरेस्ट इनकम दिखाई दी थी दिसंबर 2020 में तो लगभग 5,321 करोड़ रुपए के आसपास निकल के आई थी। और अगर उससे पहले वाले क्वार्टर की बात करें तो 5,245 करोड़ के आसपास निकल के आई थी। तो कहने का मतलब ये कि क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे इंटरेस्ट इनकम के अंदर हम लोगों को जो बदलाव देखने को मिले थे, मजबूत संकेत माने जा सकते हैं। तो कहीं ना कहीं उम्मीद यही लगा के चल रहे हैं, जिस तरीके से खबरों के अंदर भी इस समय हम लोगों को दिखाई दे रहा है, तो इंटरेस्ट इनकम जो है बढ़ती हुई नजर आनी चाहिए। इसी तरीके से अगर बात करें नेट प्रॉफिट की तो एक सौ उनतीस करोड़ के मुकाबले अगर देखा जाए तो 150 करोड़ के आसपास निकल के आया था क्वार्टर ऑन क्वार्टर बेसिस पे। अब बात करते हैं नेट एनपीए और ग्रॉस एनपीए की, तो नेट एनपीए के अंदर अगर देखें तो सितंबर 2020 का जो क्वार्टर हम लोगों को दिखाई दे रहा था चार दशमलव सात एक परसेंट के आसपास नेट एनपीए के अंदर हम लोगों को चेंजेस दिखाई दे रहे थे। और अगर अभी हाल फिलहाल का जो क्वार्टर बीता है दिसंबर का, उसमें चार दशमलव जीरो चार परसेंट के आसपास निकल के आ रहे। तो एनपीए कम होते हुए नजर आ रहे हैं, तो मजबूत संकेत माने जा सकते हैं। तो उम्मीद यही लगाकर चल सकते हैं कि इस बार भी आपको एनपीए के अंदर गिरावट देखने को मिलनी चाहिए। इसी तरीके से अगर ग्रोस एनपीए की बात करें तो उसके अंदर भी गिरावट देखने को मिल रही है। अब बात कर लेते हैं कि ईयर ऑन ईयर बेसिस पे किस तरीके का एक्शन हमें बैंक के अंदर देखने को मिल रहा है। तो देखिए, अगर मार्च 2020 की बात करते हैं तो इंटरेस्ट इनकम कम निकल के आई है पिछले साल की अपेक्षा, छब्बीस हज़ार करोड़ के आसपास निकल के आ रही है, जो कि पिछले साल लगभग उनतीस हज़ार करोड़ के आसपास देखने को मिल रही थी। तो ईयर ऑन ईयर बेसिस पे गिरावट देखने को मिली है। तो हो सकता है कि इस बार जो हमें ईयर ऑन ईयर बेसिस पे जो है तेजी के संकेत प्राप्त हों। इसी तरीके से 2018 की अगर बात करें तो बीस हज़ार दो सौ करोड़ के आसपास आपको दिखाई दे रही है। 2017 के अंदर 16,424 करोड़ के आसपास निकल के आ रही है। उससे पहले देखें तो लगभग 13,533 करोड़ के आसपास निकल के आ रही है। तो संकेत जो है यही दिखाई दे रहे हैं कि जिस तरीके से गिरावट हमें देखने को मिली है तो अभी काफ़ी दिनों से चेंजेस भी चल रहे हैं, बैंक के अंदर बदलाव भी हो रहे हैं, काफ़ी सारी खबरें भी निकल के आ रही हैं, तो अनुमान यही लगाया जा सकता है कि कहीं ना कहीं रुझान पॉजिटिव रह सकता है। अब अगर बात करें नेट प्रॉफिट की, तो देखिए नेट प्रॉफिट के अंदर भी आपको गिरावट देखने को मिली थी, 16,418 करोड़ के आसपास नेगेटिव दिखाई दे रहा है। और अगर पिछले क्वार्टर की, पिछले साल की अगर बात करें तो लगभग 1720 करोड़ के आसपास निकल के आया था। तो उम्मीद यही लगाकर चल सकते हैं कि कहीं ना कहीं रुझान हम लोगों को यहाँ पर भी पॉजिटिव दिखने चाहिए। अब देखिए बात करते हैं डिविडेंड के बारे में, तो देखिए 2019 के अंदर लास्ट डिविडेंड डिक्लेयर करते हुए नजर आए थे। उससे पहले देखें तो 2018, 2017, 2016 लगातार जो है डिविडेंड देते हुए नजर आ रहे थे, बट 2020 के अंदर डिविडेंड नहीं दिया है, कोरोना का टाइम था। तो हो सकता है कि इस बार यानी कि 2021 के अंदर ये जो है हम लोगों को डिविडेंड देते हुए नजर आए। तो देखिए अब जिस तरीके से बोर्ड मीटिंग होनी है, फिर उसके अंदर रिजल्ट का अनाउंसमेंट होगा कि इस तारीख को रिजल्ट आएंगे, तो डिविडेंड के रिगार्डिंग भी हम लोगों को कुछ ना कुछ देखने को मिल सकता है। देखिए ये एक संभावनाएं हैं कि डिविडेंड मिल भी सकता है, उम्मीद लगाकर यही चल रहे हैं। अभी फ़िलहाल में कुछ भी जो कंपनी का बोर्ड है उसने कुछ भी ऐसा कुछ मैसेज फ्लैश नहीं किया है जिसमें ये बताया जा सके कि डिविडेंड मिलेगा ही। तो इसके रिगार्डिंग आपको सारी चीज़ें पहले से ही तैयारी करके चलनी चाहिए। अगर डिविडेंड मिलता हुआ नज़र आता है तो आपको रिकॉर्ड डेट का पता होना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि रिकॉर्ड डेट से पहले अगर आप खरीदारी करते हुए नज़र आते हैं तो कहीं ना कहीं आप डिविडेंड का लाभ उठा सकते हैं।